अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं एकदम ठीक हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी एकदम ठीक होंगे। तो भाई पिटारा बाजी ना कोई कपड़े का वो दिखा रही थी कि ये यहाँ से आया है, वहाँ से आया है, बहुत खूब खूबसूरत कपड़ा है, टसल लगे हुए हैं, ये है वो है। और इससे पहले भी इसने बहुत सारे कपड़े दिखाई है, आप लोगों ने देखा ही होगा। और इसने कब पहनते हुए नजर आई है, कितना पहनते हुए नजर आई है, तो यहाँ से ये पता तो चलता है ना कि कपड़े इसके पास में आते हैं कि एक बार पहनो या दिखाओ और फिर हमें वापस भिजवाओ, क्योंकि पिटारा बाजी कपड़े पहन के हर बार नज़र तो आती नहीं है। कितने सारे कपड़ों का इसने एडवर्टाइजिंग की है, लेकिन वो कपड़े सब कहाँ चले जाते हैं। अब ये जो इतने कपड़ा पहन के जो एक्टिंग की है बाल कट करने वाली, तो उस दिन ये गाड़ी वाला जो कार घूम गई और उसके एक दिन पहले भी यही वाले कपड़े में ये वीडियो बना रही थी ना, और कार घूम गई। दावत वाले दिन इसने दिखाई थी कि ये कपड़ा सूख रहा है और आज फिर से इसने वही कपड़ा पहन ली। मतलब कि इसके पास में पहनने को कपड़ा नहीं है। जितने ये कपड़े खरीदती है, जितने दिखाती है ना, तो मुझे लगता है अगर डेली ये एक जोड़ा पहनेंगी ना तो दूसरी बार वो कपड़े का नंबर आने के लिए कम से कम तीन से चार महीना लगेगा। लेकिन नहीं, ये एक हफ्ते में दो बार सेम ड्रेस पहनती है। मतलब कि फिर पिटारा बाजी जो इतने कपड़े दिखाती हो वो कपड़े जाते कहाँ है, कौन पहनता है, किसको वापस कर देती हो? सिर्फ दिखावे के लिए लोग तुम्हें भेजते हैं कि ये बस अपने वीडियो में है ना ऐसे टंगा हुआ दिखा दो और फिर से पैक करके हमें वापस भेज दो, पहनने की भी जरूरत नहीं है वरना हमारा कपड़ा नापाक हो जाएगा। ऐसा है, कितने सारे कपड़ों को दिखाती है कि ये यहाँ ये पेज से आया है, वो पेज से आया है, लेकिन फिर बाद में वो कपड़ा गायब हो जाता है। भाई जाता कहाँ है? वैसे जो ये पिटारा बाजी बोल रही थी कि मैं एक दिन में दो ब्लॉग बना रही हूँ, वो ब्लॉग बहुत लंबा हो गया था इंग्लिश वाला, तो उसको एडिट करने में पूरा दिन निकल गया। तो एक बात बताओ कि ये एक दिन में दो नहीं, कम से कम तीन चार ब्लॉग बना रही है। बस एक एक डेढ़ डेढ़ दो दो घंटा है ना एक ही ड्रामा ये लोग रचाए रहते हैं और उसके अंदर ब्लॉग बना लेते हैं। अब बारह घंटे में आप लोग खुद सोचो कि ये कितने ब्लॉग बना लेती होंगी। हाँ मैं मानती हूँ बारह में से पाँच घंटा तो ये सोती है दिन में, बाकी के जो टाइम बचता है ना सात घंटा, सात घंटे में भी ना ये औरत, बल्कि सात का एक पूरी रात रहती है ना इसके पास, तो चार बजे से लेके फिर सुबह पाँच बजे तक फजर तक ये ब्लॉग बना लेती है। कम से कम तीन चार तो ये आराम से बना लेती है और जताती इस तरह से है कि मैं एक ही ब्लॉग बना रही हूँ, लेकिन पिटारा वो नज़र आ जाता है कि तू एक ब्लॉग बना रही है कि तू कितने ब्लॉग बना रही है और कैसे bewakoof बना रही है ऑडियंस को। बाकी इतने थोड़े दिन पहले अभी बताई थी, दो तीन दिन ही पहले बताई थी इसने कि हम हमारे प्लॉट पे काम शुरू करेंगे, हम ऐसा घर बनाएंगे, वैसा बनाएंगे, स्विमिंग पूल बनाएंगे, ये करेंगे वो करेंगे। और फिर बाद में इस वीडियो के अंदर ये दिखाना कि बर्थडे वाला जो ब्लॉग था वो लगा के खुद ही दिखाना और फिर इस तरह से एक्टिंग करना, अरे तुम लोग ये वाला ब्लॉग देख रहे हो, हम्म अच्छा पिटारा बाजी तुमने नहीं लगाया था वो ब्लॉग, क्योंकि इसकी जो असलियत थी वो सामने आ चुकी है ना। वो जो लीगल टीम के अंदर से जो बेस्ट फ्रेंड है इसकी सिस्टर की, उसने आके सारा कुछ सच बता दी है कि वो दूर हो गई है इससे और इससे उसका कोई लेना देना नहीं है और वो नाराज़ भी है जो कि बनता है। तो इसने उससे अब उस अभी इसको काम है ना, उससे गरज निकालना है, पैसे भी ऐंठने हैं, घर बनवाना है, नौकर की तरह उसको गधा मजदूरी कराना है। तो इसने आके जानबूझ के वो वीडियो लगा के दिखा दी कि हमारी फैमिली फैमिली बोल के इसको मस्का मार रही है कि मुझे अनब्लॉक कर दे और फिर से मेरी मदद करने के लिए तू आगे आ जा। मीन्स के उसका फ़ायदा इसको उठाना है, जाहिर सी बात है ये तो पूरा दिन सोती है, फिर बाद में झूठे झूठे तीन चार ब्लॉग बनाती है एक ही एक ही दिन में, तो इसके पास तो टाइम रहेगा नहीं। अब वो तो पता नहीं किस मट्टी से बनी है वो औरत जो इसकी बातों में आ जाती है, तो उससे इसको कराना है गधा मधुरी। इसके लिए ना ये उसको मनाने में बहुत टाइम से लगी हुई है। और ये वीडियो में भी इसने ये काम करी कि वो वीडियो लगा के बोल रही है हमारी पूरी फैमिली थी, लग दी लानत पिटारा तेरे पे। तो मुझे ना पिटारा की एक बात नहीं समझ आती है, ये इतना सिंपैथी लेती है, गोंचू को बता रही है कि शहंशाह वाली लाइफ तो ये जी रहे हैं, दो दो वाइफ है, फिर इनको रोल भी इस तरह का मिलता है कि ये बैठे रहते हैं, मैं तो कोई भी रोल में काम करती हूँ, किचन में जाती हूँ। तो पिटारा तो सिर्फ और सिर्फ रोल के लिए जो थोड़ा सी चम्मच हिला के दिखाती है ना, बस उतना ही। तो इस तरह से तू जताने की कोशिश कर रही है कि जैसे तू रोज भी इतना ही काम करती है, फिर जब तू कोई कैरेक्टर में होती है, जो ड्रामे तेरे वैसे भी तीन साल से चल ही रहे हैं, उसमें भी तू किचन में होती है, तो रोज तो तू किचन में होती नहीं है। और रही बात के गोंचू शहंशाह वाली ज़िंदगी जी रहा है, तो वो ज़िंदगी तू क्यों नहीं जी लेती? हाँ, रोज रोज तुझे सब मिल के कमेंट में गालियाँ दे, तेरी खूब धुलाई करे, तुझे बददुआएं दे और तुझे अपनी उंगलियों पे नचाए कि कौसर के पास मत जा, ये मत जा, वो मत कर, ऐसे मत कर। सोचो कि ये बोल रही है कि वो शहंशाह वाली ज़िंदगी जी रहा है। मैं बोलती हूँ ना कि जो पट्टे वाला रहता है ना, वो भी जो रोड पे रहता है, जो भागता है लोगों के पीछे, वो भी इतना जिल्लत नहीं उठाया होगा जितना घोंचू ने जिल्लत उठाया है। जितना घोंचू है ना वाईटी पे बेइज्जत हुआ है, वाईटी पे छोड़ो अपनी रियल लाइफ में भी जितना बेइज्जत हुआ है ना, मैं बोलती हूँ ना कोई नहीं हुआ होगा। और ये बोल रही है वो शहंशाह वाली जिंदगी जी रहा है, वाह भाई वाह। और फिर बाद में बोल रही है कि हाँ लेकिन बहुत सपोर्ट करते हैं, मैं जो भी बनने के लिए बोलती हूँ ना बन जाते हैं, मैं जैसे करने बोलती हूँ करते हैं। तो पिटारा यही तो हम बोल रहे हैं कि तू जैसे नचाती है ना गोंचुआ वैसे ही नाचता है, सिर्फ कैरेक्टर में नहीं रियल लाइफ में भी, और वो दिखता है। यहाँ तक के तुझे कहीं छोड़ के आना है, किसी के साथ में तुझे अय्याशी करने जाना है तो पीछे घर संभालना, बच्चे संभालना, फिर तू अगर मुंह काला करती है तो तेरे ऊपर पर्दे डालना, पूरे खानदान को गंदा करके तुझे सपोर्ट करना, पूरे खानदान को छोड़ के तेरे पीछे लट्टू की तरह घूमना, हर एक चीज में ना गोचू तेरे पीछे ना लट्टू बना है। तो तू सिर्फ ये जता रही है कि कैरेक्टर में ये मेरी सुन लेते हैं, हमने तो नहीं देखे एक बार भी कि इसने आके तेरे बारे में कोई भी सच बताया होगा। कौसर को देखो, कौसर ने खाली एक लफ्ज बोली थी कि अपनी औलाद भी लेके जाओ साथ में, इसने फौरन वीडियो बना के डाला था। आज तक पे इसने पिटारा का कोई वीडियो डाला है? हालांकि पिटारा की कौन कौन सी कंट्रोवर्सी नहीं आई, कौन कौन सा गंद नहीं आया, लेकिन ये आदमी ने कभी आके इसके खिलाफ नहीं बोला।
और जैसा ये गालियाँ खिलाती थी ना वैसे खाता था। और ये फिर इस तरह से बोलना कि कैरेक्टर में मुझे सपोर्ट करते हैं, पिटारा वो हर चीज़ में तुझे सपोर्ट करता है, क्योंकि तुम लोग है ना पैसे के लालची और गंदे लोग हो। वैसे जब ये बात कर रही थी बैठ के कि ये तो शहंशाह वाली ज़िंदगी जी रहे हैं ये वो, तब इसकी आप लोग लैंग्वेज चेक करो किस तरह से तेरे तूरे तड़ाक से बात कर रही है। मतलब कि ये तो हाँ बहुत आ, क्या अच्छी ज़िंदगी जी रहा है, ये तो ऐसे ही शहंशाह है, ये तो ऐसा है वैसा है, जैसे हम छोटे बच्चे से नहीं बात कर लेते उस तरह से ये अपने हस्बैंड से बात कर रही है। और इस चीज़ को शुक्र है अल्लाह का कि इसके खुद के सपोर्टर भी नोटिस कर रहे हैं। इसके खुद के सपोर्टरों ने नीचे कमेंट करके बोले कि तुम बहुत ज़्यादा ना अपने हस्बैंड की बेइज्जती करती। ये देखो मैंने एक कमेंट यहाँ पे लगा भी दी हूँ। ये बंदी बोल रही है कि आप साजिद भाई से बहुत ज़्यादा बदतमीज़ी करती हो, पैसा ज़िंदगी में सब कुछ नहीं होता, आप ऐसे बात नहीं किया करें, सोचे कि बच्चे आपसे क्या सीखेंगे। तो देख लिया आप लोगों ने, सिर्फ हम नहीं कहते भाई, लोग भी नोटिस कर रहे हैं। पहले इन सब चीज़ों के ऊपर लोग पर्दे डालते थे, लेकिन अब लोग इन सब चीज़ों को नोटिस भी कर रहे हैं और पिटारा को मैसेज भी कर रहे हैं। और भी बहुत कुछ मैसेज किया गया पिटारा को, जैसे कि इसने अपने वीडियो में बोली कि आने वाले दिनों में और भी गेटअप लेना है और भी प्रैंक करना है, तो अभी हम जा रहे हैं कुछ सामान लेना है, तो उसके ऊपर भी लोगों ने बोले कि पैसे मिल रहे हैं तो इसको संभाल लो, तुम बहुत फिजूल खर्ची करती हो, तुम अपने घर के काम करो, हमें डेली की ब्लॉगिंग दिखाओ, तुम बहुत ज़्यादा प्रैंक प्रैंक कर रही हो, ये सब बोरिंग लग रहा है। मैं आपको दो तीन कमेंट भी दिखा देती हूँ। तो ये सारे कमेंट आप लोग पढ़ लो। इसमें से एक कमेंट फिजूल खर्ची के लिए भी लिखा गया है कि आप इतनी फिजूल खर्ची ना करें। ये देख लो आप लोग किस तरह से लोग है ना अब इसी को धोना शुरू हो गए हैं। लेकिन लोग मतलब ये भी लिख रहे हैं कि बस प्रैंक प्रैंक प्रैंक, एक ही चीज़ को लेके बस वीडियो बनाए जा रही हो, अपनी नॉर्मल सी व्लॉगिंग करो। तो आप लोग खुद बताओ ना, ये पागल औरत हमेशा से ही तो यही करती है ना। अगर इसको पौधे लगाने का शौक आएगा तो दिन रात पौधे लेकर आएंगी, लगाएंगी, लेके आएंगी, लगाएंगी। इसको जिम का शौक आएगा तो दिन रात बस जिम वाली चीज़ के पीछे पड़ जाएंगी। केक बनाने का शौक आएगा तो पूरा केक के पीछे पड़ जाएंगी। फिर वो चीज़ को इस तरह से गायब भी कर देती है जैसे गधे के सर से सींग। कोई भी चीज़ का ये ऐसे ही पीछा लेती है। तो ये अब प्रैंक के पीछे लगी है, बस च्युइंगम की तरह चबाते रहेंगी चबाते रहेंगी, इसकी आदत है ये। कपड़ों के पीछे लगेंगी तो सिर्फ कपड़े ही खरीदते रहेंगी, उनके अंदर लेस लगवा रही हूँ, ये कर रही हूँ, वो कर रही हूँ। ये औरत शुरू से ही ऐसे करती है, पैसों का फिजूल खर्चा करना, पैसों को बर्बाद करना। जब ये वकार के साथ वीडियो बना रही थी इतनी सारी चीज़ें इतनी खरीदी थी, फिर बाद में केक वाली चीज़ के पीछे इतनी सारी चीज़ें खरीदना, पौधों पेड़ के पीछे इतना सारा कुछ खरीदना, कभी क्या तो कभी क्या। मतलब ये औरत है ना सिर्फ और सिर्फ फिजूल खर्चे करती रहती है। और अच्छा हुआ, अल्लाह का शुक्र है कि जो इसके सपोर्टर है उनकी भी आंखें खुल रही है, दिख रहा है उनको भी कि ये औरत है ना एक एक सीन के लिए, अभी आप लोग बताओ ये मलिका वाले सीन के लिए कितनी सारी चीज़ें खरीद के लेकर आई थी और अब वो चीज़ें कोई काम की नहीं है। अभी अगला कुछ करने वाली है उसके लिए फिर ये पहुंच गई चाइना बाजार, फिर वहां से कुछ चीज़ें लेकर आ गई।
ये कहानी सुनाती थी ना झूठी झूठी कि हमारे पास तो पैसे नहीं थे तो हम लोग उधारी लेके खाते थे, तो दुकान वाला उधारी भी नहीं देता था। आप लोगों को लगता है जो इंसान वो टाइम से गुजरता है ना, वो अपने आने वाले टाइम के लिए है ना पैसे संभाल संभालता है। लेकिन ये औरत है ना एक नंबर की झूठी और फ्रॉड है। ये इसी तरह से पहले भी खर्चा करती थी, ऐसी ही लाइफ ये पहले भी जी रही थी, बस झूठ बोल बोल के बोल बोल के लोगों को bewakoof बना बना के ना अब ये इतना ज़्यादा है ना, मतलब खुदा का खौफ इसके अंदर से मर गया है कि अब ये है ना खुलेआम दिखाती है कि देखो हाँ मैं फिजूल खर्चा करती हूँ, मैं अय्याश औरत हूँ। आप लोग बताओ इससे कोई सवाल क्यों नहीं करता कि भाई तूने जो एक्टिंग के टाइम पे इतनी सारी चीज़ें खरीदी थी, इतनी महंगी महंगी टेबल, पता नहीं वो वास और झूमर और लाइटिंग है, पता नहीं क्या क्या ये हर रोज ले लेके आती थी, वो सारी चीज़ें कहाँ है? फिर रह रह के इसका कुछ ना कुछ तो रहता ही है। कभी इसको चुड़ैल बनना होता है, कभी मलिका बनना होता है, कभी बीवी नंबर वन बनना होता है। वो सब चीज़ों का सामान ले लेके आती है, फिर वो चीज़ें गायब ही हो जाती है, पता ही नहीं चलता है वो चीज़ें कहाँ गई। कभी ट्रेडमिल तो कभी ड्रोन कैमरा तो कभी लैपटॉप तो कभी क्या तो कभी क्या, दुनिया भर के खर्चे करती रहती है और वो चीज़ें फिर गायब हो जाती है। और मैंने कल की वीडियो में क्या बोली, जब इसने वो एयर फ्रायर मंगी तो गोंचू क्यों नहीं मान रहा था, क्योंकि गायब हो जाती है। एयर फ्रायर ली थी तभी मरे जा रही थी कि अभी के अभी घर जाके मुझे यूज़ करना है। दो तीन दिन हो गया ना लेके, अभी तक यूज़ की है इसने। तो ये इसी तरह से सिर्फ और सिर्फ फिजूल खर्चे करती है, जो कि अब इसकी ऑडियंस इसको धो रही है इसके कमेंट में। और भी इतने सारे ब्लॉगर है, वो लोग भी चैलेंज करते हैं, कोई भी चीज़ करते हैं। आप लोगों ने देखा है उनको इस तरह से पागल होते हुए कि हमको चैलेंज करना है, कोई गेटअप लेना है, कोई ड्रामे करने हैं, तो चलो शॉपिंग पे, चलो शॉपिंग पे। अरे पिटारा बस कर दे, कितनी शॉपिंग करेंगी। अब तो तेरे वालों को भी समझ में आ गया है कि तू ड्रामेबाज और अय्याश औरत है, फिजूल खर्चा करने वाली औरत। और कोई इसको कमेंट कर रहा था कि ये वीक है ना, हराम है, तो भाई इनको कमेंट करके क्या फ़ायदा है? ये लोग तो खुद ही आके दिखाते हैं कि ये जीजाओं के पास में जाते हैं, तो वो कौन सा हलाल है जब इतना बड़ा कांड कर सकते हैं। तो ये वीक वाली बात के ऊपर इनको बोलना तो फिजूल ही है। अच्छा, जब ये चाइना मार्केट से वापस आई है तो ये आगर में घुसी है कि हम थक हार के वापस आ गए, हम ये लेके वापस आ गए, वो लेके वापस आ गए। तो तैयबा तो वो चाइना मार्केट इसके साथ में गई हुई थी। अगर इसकी आप लोग एंट्री देखोगे घर के अंदर तो तैयबा पहले से घर में घुस के ऐसी बैठी हुई थी जैसे वो इनके साथ में गई नहीं थी। तो ये इनके अंदर जो हमेशा से पैटर्न है कि लोग कहीं से भी आते हैं ना तो एक बंदा इनके अंदर जो भी साथ में रहेगा ना उसमें से एक बंदा पहले घर में जाता है, फिर बाद में ये कैमरा ऑन करके घर में जाती है। तो ये नहीं समझ आता है इसके घर में ऐसा क्या होते रहता है जो ये लोग जाते हैं कि कैमरा ऑन होने वाला है तो चलो सेटअप रेडी कर दो। कौसर के घर में जाएंगे तो वो जो रमज़ान है वो पहले ही घर में नज़र आता है, यहाँ पे बच्चे पहले घर में नज़र आते हैं।
या तो फिर कुछ और ऐसा होता है कि पता चलता है कि ये घर में जाके रिटर्न बाहर निकल के फिर कैमरा ऑन करके अंदर जा रही है। तो ऐसा क्या होता है, अगर इंसान नॉर्मल है, नॉर्मल लाइफ जी रहा है, कोई गंद नहीं हो रहा है घर में, तो ये तो नहीं होना चाहिए ना। किसको छुपाया जाता है, क्या किया जाता है जो फिर इन लोगों को कैमरा ऑन करने से पहले ही घर में सेटअप करना पड़ता है? ये तो कमाल की बात है। और बार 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 बोलती है मैं डाइट कर रही हूँ, मैं डाइटिंग कर रही हूँ, मैं डाइटिंग कर रही हूँ, मेरा वजन तीन किलो बढ़ गया क्योंकि बकरीद में मैंने खाई थी ना, इसके लिए बढ़ गया। अरे पिटारा तू तो ठूसते ही रहती है। अब यहाँ पे चाइना बाजार में गई तो वहाँ पे भी मोमोज ठूस के आ गई। जब देखो जब ये लेके खा वो लेके खा, मेरे से ये देख के नहीं रहा जा रहा, मेरे से वो देख के नहीं रहा जा रहा, मैं तो खाऊंगी। फिर बोलती है मैं डाइटिंग कर रही हूँ। दूर पिटे मुंह तेरे। और देखो ये जो अय्याशियाँ कर रही है, जो पैसों का सत्यानाश कर रही है, इसके ऊपर से लोग इसको इतना धो रहे हैं। और ये किस तरह से पैसों को बर्बाद करती है कि ये जो वीक थी इसको पूरा काट दी और फिर बोल रही है अब मैं दूसरी बनाऊंगी, मैं ये करूंगी, मैं वो करूंगी। मेरे नहीं समझ आ रहा है कि जिनके पास में पैसों की जो किल्लत देख के और इस तकलीफ से गुजरे हैं तो वो लोग ऐसे कुछ भी चीज़ को बर्बाद कर सकते हैं। अब आप लोग देखो कि एक वीक को पूरा काट के फिर उसके अंदर ये ऊन से बाल बनाएंगी। बताओ कितनी ज़्यादा ये दिमाग वाली औरत है ना यार। ये क्या दिखा रही है, ये क्या कर रही है, ये किस तरह से कंटेंट बना रही है, ये तो लोगों को बिगाड़ रही है भाई। इतना गंदा कंटेंट दिखा के ये लोगों को ये बता रही है कि अपने घर में बैठ के नुकसान कैसे करो, पैसे को पानी में कैसे डालो। वाह पिटारा वाह। और वो कैप के ऊपर जितने वो कैप के ऊपर बाल लगे हुए थे जो इसने काटी है और बोली है कि अब मैं इसके ऊपर ऊन लगा के ना येलो कलर के बाल लगाऊंगी, और बोल रही है आज से ही मैं काम शुरू कर दूंगी, अभी मैं थोड़ा फ्री हूँ। थोड़ा क्या, तू हमेशा ही फ्री रहती है पहली बात तो। दूसरी बात आप लोग खुद देख लेना कि ये नहीं करेंगी वो काम, इतना ज़्यादा काम और इतना मेहनत वाला काम ये औरत से होगा ही नहीं। ये अनीता से, गोचू से, बच्चों से, सब से करवाएंगी और दिखाएंगी कि मैंने क्यों। हो सकता है कि अपने वीडियो में भी दिखा दे कि मैं तो थक गई भाई साहब, तो मैं ना अनीता को दे दी हूँ, तो गोचू से करवा रही हूँ, तो बच्चों को भी शौक आया तो उन लोग भी कर रहे हैं, देखना ये ऐसा जरूर दिखाएंगी। बाकी बात करते हैं पिटारा ने जो वीक के बाल निकाली, फिर एक हाथ में लेके जाके गोचू को दिखा रही है और बोल रही है देखो मैंने ना अपने बाल काट दिए। और आवाज़ देख लो किस तरह की निकाल के बोल रही है, जैसे पता नहीं इसके साथ में कुछ हो गया है और इसने बाल काट दिए। और इसने पहले थंबनेल लगाई थी कि बाल काट दिए, फिर बाद में जब लोगों ने इसकी धुलाई शुरू की है तो इसने फ़ौरन फ़ौरन डिलीट कर दी वो सारे कमेंट भी, और फिर इसने फ़ौरन इसने अपना थंबनेल भी चेंज कर दी। अब आप लोग एक बात बताओ कि इसकी इतनी बेइज्जती हुई थी, इसकी इतनी रुसवाई हुई थी, अपने आप को बोल रही थी कि मुझे लग रहा था कि मैं रोड पे बिना कपड़ों के खड़ी हूँ, लोग मुझे पत्थर मार रहे, तो उस चीज़ को बार बार हाईलाइट करने का क्या तुक बनता है? ये क्यों जानबूझ के हर पंद्रह दिन बीस दिन, अगर आप लोग सिनेरियो देखोगे ना इसके ये सब बातें करने का, तो आप लोगों को समझ आएगा।
कि ये ना जानबूझ के वो चीज़ें ना लोगों को याद दिलाती है। ऐसा तो है नहीं, हाँ वो टाइम पे इसको इस चीज़ के वजह से इसके सपोर्टर सिंपैथी दिला रहे थे, लेकिन अब तो सभी की आंखें खुल गई है, तो सिंपैथी किसको मिलेंगी? जिसके साथ में जुलूम हुआ था, है ना, सिंपैथी उसको मिलेंगी। तो फिर ये क्या कर रही है, सिंपैथी दिलाने की कोशिश कर रही है या खुद लेने की कोशिश कर रही है? और किसी ने बहुत अच्छा कमेंट किया कि हाँ प्रैंक तुमने वो टाइम पे भी किया था ना, जो टाइम पे तुमने एब्रो वाला ड्रामा किया था, तो बिल्कुल इसने अपनी सच्चाई खुद ही बता दी कि अभी जैसे मैं प्रैंक करके ऑडियंस को दिखा रही हूँ ना, वो टाइम पे भी मैंने प्रैंक की थी, लेकिन मैंने सिंपैथी ली थी, कोई एब्रो नहीं काटी थी, कोई बाल नहीं काटी थी, सिर्फ और सिर्फ ड्रामा था, वो भी सब कुछ मिली भगत। और ये बात मैं नहीं बोल रही हूँ, इन लोग खुद साबित कर रहे हैं ये बात को। और आप लोगों को याद होगा कि ये सारा कुछ जो ड्रामा शुरू हुआ था आज से मेरे ख्याल से तीन साल पहले या दो साल पहले, मेरे ख्याल से दूसरी एनिवर्सरी है ये उस ड्रामे की। और बराबर वही टाइम पे इसने फिर से ऐसा टाइटल लगाई, थंबनेल लगाई कि बाल काट दिए, मतलब कि ये एनिवर्सरी मना रही थी बाल काटने वाली, और ये कंट्रोवर्सी जो आई थी इस चीज़ की एनिवर्सरी मना रही थी कि देखो ऐसा टाइम, यही टाइम पे वो टाइम आया था हमारा, ये सब चला था। मतलब ये खुद लोग ही याद दिलाते हैं ऑडियंस को कि भूलना मत कि क्या कंटेंट पे हमने लाखों करोड़ों रुपए छापे थे, मिलियन में हमने व्यूज लिए थे। ये लोग खुद नहीं भूलने देते। और कितनी गंदी और घटिया औरत है। जो औरत के साथ में सच में ऐसा होगा ना, वो औरत कभी भी उस चीज़ को ना याद करना भी पसंद नहीं करेंगी, लोगों को याद दिलाना तो बहुत दूर की बात है। हाँ जब कंटेंट बनता है ना तो फिर बार बार याद दिलाया जाता है ताकि वो कंटेंट के ऊपर मुझे व्यूज आए। तो यहाँ पे यही लोग जाहिर कर रहे हैं। बाकी यहाँ पे साफ नज़र आ रहा है कि ये एनिवर्सरी मना रही थी, वो गंदा जो कंटेंट आया था ना इनका, उस चीज़ की ये एनिवर्सरी मना रही थी। आप लोग जाके इनके वीडियो चेक कर लेना। जून से जो शुरू हुई थी गंदगी, तो फिर अगस्त सितंबर यहाँ तक लग के ये चली थी। उसके बाद में फिर मतलब ये सारा कुछ एक मिनट की वीडियो लगाओ, थंबनेल लगाओ, पता नहीं कम्युनिटी लगाओ और ये सारा कुछ ख़त्म कर दो, ये सब फिर हुआ था। और आप लोग जाके खुद भी चेक कर सकते हो। तो फिर ये सब ऐसा लग रहा है कि ये खुद ही याद दिला रही है और happy birthday जेड कंटेंट ये बता रही है। दूर पिटे मुँह तुम लोगों के। बाकी वो घोंचू मेंढा गेंडा जो पड़ा हुआ था वहाँ पे, और ये कैमरा लेके गई इतनी बुरी तरह से, वो खुजा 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 कर रहा था। मतलब किसी भी हालत में एक तो उसको दिखा के सामने वाले को उल्टी दिलाने की कोशिश करती है, और दूसरा ये रोज रोज यहीं पे सोता है, तो फिर कौसर के पास कौन होता है? तो इस चीज़ के ऊपर तो प्लीज़ सब जने मिलके आवाज़ उठाओ कि कौसर के पास कौन होता है, क्या वो छोटे बच्चे को लेके और रोज़ अकेले रहती है? क्योंकि कल भी इसने बताई थी कि गोचू यहीं पे सोया हुआ है, आज भी ये बता रही है गोचू यहीं पे सोया हुआ है। इसने बोली ना कि मैं दो दिन का वीडियो एक ही दिन में बना रही हूँ, तो इसने खुद ही बोली थी ना कि आज तो ये यहीं पे सोएंगे।
तो फिर यहाँ पे दूसरे दिन भी यहीं सो रहा है, तो समझ नहीं आया कि गोंचू फिर इसी के पास होता है तो कौसर के पास कौन होता है। तो इस चीज़ के लिए ज़्यादा से ज़्यादा आवाज़ उठाओ, इस चीज़ के लिए इसको कमेंट करो और पूछो कि कौसर के पास कौन होता है। तो चलो इस वीडियो को यहीं पे एंड करती हूँ। वीडियो कैसी लगी कमेंट में जरूर बताना। वीडियो पसंद आएंगी तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब भी कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।